आपने देखा है ये कुर्सी की लड़ाई है केद्रिवाल जी आये थे अन्ना अजारे जी के उसमें ब्रश्टाचार को रोगने के लिए और खुछ ब्रश्टाचार के दलदल्म हो गए अरे तुम तो अभी जमानत पाए हो केद्रिवाल ब्रश्टाचार के दल में फसे हैं अभी जमानत पर बाहर हैं विपक्ष के सभी पार्टियां आपस में कुर्सी की लड़ाई लड़ रही हैं ये कहना है राजिस्थान के मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा का रोतक से भाचपौमीद्वार अरविंद शर्मा के प अभी पार्टियों आपस में कुर्सी की लड़ाई लड़ रही हैं उनको देश की कोई चिंता नहीं है बलकि ये सबी अपनी स्वार्थ सिद्धी में लगी हैं बजनलाल का कहना है कि विपक्ष के लोग सिर्फ जूट बोलने में लगे हैं एतना ही नहीं उन्होंने केद्रि वर भिष्ट चार के दलदल में फसे हैं आभी फिलाल जमानत पर बहर आए हैं को ये लड़ाई है मैं आप से कहना चाहता हूं एक भी पार्टी एसी नहीं है जो आपस में नहीं लड़ रहे हैं ये जिससे हापस में उनका पूरी तरफ ये आपने देख लिए आज वीडियो आपने देखा है ये कुर्सी की लड़ाई है ये आये थे किस के लिए और हो गया किस के लिए देगे ये दो जूट में मायर हैं और ये हमेशा जूट बोलते हैं कांगरेस के लोग और उनके ये लोग जो हैं इन पर जूट के लावा दूसरा कुछ नहीं है कहने को और ये हमेशा चुनाब आता है तो ये जूट बोलते है इस बार भी कांटे के मुकाबले में अरवन शर्मा भाजी मार पाएंगे या नहीं? आपको क्या लगता है? बादुर गड़ से पुरवीन कुमार धनकर, पंजाब केसरी टीवी हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद